पटोधी खांदान की बेटी सोहा अली खान को को नहीं जानता सैफ अली खान की बेहन सोहा अली खान कई फिल्मों में काम कर चुकी है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कितनी प्रॉपर्टी की मालकिन है सोहा अली खान इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं आज की हमारे इस वीडियो पे वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूंगा हमारे चैनल पे आप देख रहे हैं Next Time Life मैं हूँ आपका दोस्त अकाश तो दोस्तो संपत्ती पे खुलासा करें इससे पहले चलिए जानते हैं सोहा अली खान के बारे में कुछ रोचक बाते हैं तो सोहा भले ही फिल्मों में कुछ खास कमाल ना दिखाई पाई हो लेकिन उन्होंने अपना एक अलग मुकाम जरूर हासिल किया है दोस्तो सोहा का जन 4 अक्टूबर 1978 को हुआ था सोहा के पिता मंसूर अली खान पटोदी खांदान के नोवे नवाब थे उनकी मा शर्मीला टेगोर 17 और 80 के दशक की बड़ी अधाकारा रही है तीन भाई बहनों में सोहा अली खान सबसे छोटी है दोस्तो सोहा उन चंद गीनी चुनी एक्ट्रिस में से हैं जिन्होंने बढ़ाई में अपना ध्यान लगाया नवाबों के घर में जन्मी सोहा फिल्मों में काम करने से पहले दिली के बिटिश स्कूल से अपने बढ़ाई पूरी कर चुकी थी इसके बाद वो लंडन में आक्सवर्ड की पढ़ाई करने गई सोहा ली खान ने आक्सवर्ड से मौडन हिस्ट्री की पढ़ाई करने के बाद लंडन स्कूल आफ इकनॉमिक्स और पॉलिटिक साइंस से इंटरनेशनल रिलेशन में मास्टर इगरी भी पूरी की है फिल्मों में करियर शुरू करने से पहले फाउंडेशन और सिटी बेंग में जॉब भी कर चुकी है सोहा की माँ और मशूर एक्टर चाहती थी कि सोहा फिल्मों ना आकर वकालत की तरफ अपना करियर को बढ़ाए सोहा दा पिरल आफ बिंग मौडरेटली फेमर्स नाम से एक पुस्तव भी लिख चुकी है इसके अलावा वो सोशल कामों में भी अक्सर आगे आती दिखती रहती है दोस्तो साल 2004 में बेंगॉली फिल्म इती श्रीकानता से सोहा अली खाने फिल्मी करियर की शुरुआत की बॉल्वूड में उन्होंने शाहित कपूर के साथ दिल मांगे मौर से कदम रखा था लेकिन सोहा को पहचान मिली फिल्म रंग दे बसंदी से साल 2006 में आई इस फिल्म के लिए सोहा को आईफा और जिफा का बेस्स सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड भी मिला था सोहा और कुनाल की मुलाकात ढूनते रह जाओगी फिल्म की शूटिंग के दोरान हुई थी लेकिन दोनों के बीच काफी मामलों को लेकर तकराश शुरू हो गई थी लेकिन दोनों के बीच बादशीत होना भी शुरू हो गई दोनों दोस्त बन गए और साथ रहने का फैसला भी कर लिया दोनों करीब साथ सालों तक लिव इन रिलेशन्शिप में रहे सोहा ने अपने भाई सैफ से बात की सैफ को कुनाल बहुत पसंद आये और दोनों ने ट्वीटर पर शादी का एलान भी कर दिया साल 2015 में दोनों ने शादी भी कर ली कुछ साल पहले इनको प्यारी सी बेटी भी हुई जिसका नाम इनाया रखा गया वहीं दोस्तों अगर सोहा अली खान की समपत्ती की बात करें तो सोहा के पास लगभग 20 मिलियन डॉलर्स है फिर मुंबई में अपने पती के साथ लगजरी घर में भी रहती है जब सोहा की शादी होने वाली थी तो उनकी मा शर्मिला ने उन्हें मुंबई में 9 करोट का घर तोफे में दे दिया था तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो अमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजेगा आख लियां से ही बहतरीन वीडियो लाता रहूंगा नमस्कार